नमस्कार, इस वीडियो में मैं आपको एसएससी की करंट वैकेंसी के बारे में बताने जा रहा हूं। एसएससी की वो वैकेंसी जो अभी ऑनलाइन हो रही है और आप उसमें ऑनलाइन कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं एक एक करके सभी वैकेंसी के बारे में जो एसएससी से निकली हुई है और इसमें आप अभी अप्लाई कर सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन को दबा करके रखिए। सबसे पहले हम देखेंगे SSC Delhi police constable driver वाले पद की वैकेंसी के बारे में, जिसमें केवल मेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं और इसका आखिरी डेट है 29 जुलाई, जो कि काफ़ी नज़दीक है, आज से 2-3 दिन ही मात्र बचा हुआ है। इसके ऊपर मेरे चैनल पर ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है डिटेल से, आप वहां से इस वैकेंसी के बारे में पूरा डिटेल पर प्राप्त कर सकते हैं। जितनी भी वैकेंसी मैं यहाँ आपको बताने जा रहा हूँ सबका वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोड है, तो आप वहां से डिटेल से पता कर सकते हैं। तो इस वैकेंसी की लास्ट डेट है 29 जुलाई और इसमें इंटर पास चाहिए लास्ट डेट तक, जो इस वैकेंसी की आखिरी डेट है 29 जुलाई तक। और इसके अलावे आपके पास valid heavy motor vehicle licence होना चाहिए, यानी भारी वाहनों का आपके पास लाइसेंस होना चाहिए, ट्रक वगैरह का। एक, एक जुलाई 2022 को आपकी उम्र होनी चाहिए 21 साल से 30 साल के बीच। और रिलैक्सेशन एप्लीकेबल है S C S T O B C को जो छूट दी जाती है क्रमशः 5 साल और 3 साल का, वो इसमें भी एप्लीकेबल है। पेमेंट हंड्रेड रुपीज़ रखा गया है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस मेल कैंडिडेट के लिए केवल, क्योंकि फीमेल को एसएससी में पेमेंट नहीं करना पड़ता है, एससी एसटी पीडब्ल्यूडी को भी पेमेंट नहीं करना पड़ता है। तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस केवल मेल कैंडिडेट को हंड्रेड रुपीज़ भुगतान करने की आवश्यकता है। हाइट चाहिए 170 सेंटीमीटर, रिलैक्सेशन दिया गया है 5 सेंटीमीटर अगर आप रिलैक्सेशन वाले ग्रुप से हैं तो। चेस्ट जो है वो इक्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए और फुला करके पचासी सेंटीमीटर होना चाहिए। और मोड जो होना चाहिए वो ऑनलाइन केवल ऑनलाइन के माध्यम से केवल आप अप्लाई कर सकते हैं। और टोटल पोस्ट हैं इसमें चौदह सौ ग्यारह, यानी एक हज़ार चार सौ ग्यारह पोस्ट हैं इसमें। दूसरी जो वैकेंसी है वो है हेड कांस्टेबल दिल्ली पुलिस का ही, ए डब्ल्यू ओ और टी पी ओ। और इसमें जो है इसका भी आखिरी डेट है 29 जुलाई 2022। और एजुकेशन इसमें चाहिए इंटर पास साइंस और मैथ सब्जेक्ट के साथ, यानी अगर आपने पीसीएम सेलेक्ट किया हुआ है इंटरमीडिएट में साइंस में, या फिर अगर आपके पास एनटीसी सर्टिफिकेट है तो फिर आप जो है नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट जिसको बोलते हैं, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, इंग्लिश का टाइपिंग होना चाहिए। 1 जुलाई 2022 को आपकी उम्र होनी चाहिए 18 से 27 साल। रिलैक्सेशन जो दिया जाता है वो आपको भी दिया जाएगा यहाँ पर इस वैकेंसी में। पेमेंट एक सौ रुपये रखा गया है जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के मेल कैंडिडेट को। Female, SC, ST and PWD candidate के लिए किसी प्रकार से कोई भुगतान नहीं है। सभी कैटेगरी के फीमेल को इसमें छूट दी गई है।
हाइट जो है वो 170 सेंटीमीटर चाहिए मेल के लिए और एक सेंटीमीटर चाहिए फीमेल के लिए। चेस्ट जो है वो इक्यासी सेंटीमीटर चाहिए मेल के लिए और चार सेंटीमीटर एक्सपेंशन होना चाहिए फीमेल के लिए, चेस्ट का रिक्वायरमेंट नहीं है। मोड जो है वो केवल ऑनलाइन के माध्यम से आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और टोटल पोस्ट है आठ सौ सत्तावन। तीसरी जो वैकेंसी है वो है junior Hindi translator, junior translator की और सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर की। इसमें जो है वो आखिरी डेट है चार अगस्त 2022। एजुकेशन चाहिए इसमें डिग्री, मैंने यहाँ डिप्लोमा लिख दिया गलती से, ये डिग्री होता, डिग्री या फिर पीजी इन रिलेवेंट डिसिप्लिन में। और इसके अलावा एक जुलाई 2022 को 18 से 30 साल उम्र होनी चाहिए। पेमेंट एक सौ रुपये जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के मेल कैंडिडेट को केवल करना है। मोड जो है वो केवल ऑनलाइन के माध्यम से है और टोटल पोस्ट इसमें डिक्लेयर नहीं किया गया है। इन तीनों के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है। नोटिफिकेशन वगैरह को आप एसएससी के वेबसाइट पर जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। पूरा डिटेल्स आप एस नोटिफिकेशन का पढ़ करके उसके बाद आप इसमें ऑनलाइन कर सकते हैं। तो इन तीनों, ये तीनों ही वैकेंसी जो है वो अभी ऑनलाइन हो रहा है। अगर आप एसएससी में फॉर्म भरना चाहते हैं तो इन तीनों वैकेंसी के डिटेल्स को आप एसएससी के वेबसाइट पर जा करके नोटिफिकेशन को ध्यानपूर्वक पढ़ सकते और ऑनलाइन कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए हमारे चैनल के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी कीजिए हमारे चैनल को। धन्यवाद।